तो यहाँ पर CompoundInterest में एक इंटरेस्टिंग चीज़ होती है। इंटरेस्टिंग चीज़ क्या होती है, अगर मैं SimpleInterest में जो आपका प्रिंसिपल होता है वो आपका सेम रहता है, लेकिन CompoundInterest में आपका जो प्रिंसिपल होता है वो आपका सेम नहीं रहता। हमें पता है कि यहाँ पर जो मनी है वो थ्री टाइम्स हो जा रही है ट्वेल्व ईयर में। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे SimpleInterest की और CompoundInterest की। जानेंगे SimpleInterest क्या है, CompoundInterest क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है और ये रियल लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है क्योंकि हम यहाँ पर SimpleInterest और CompoundInterest को पढ़ेंगे, ठीक है। SimpleInterest और CompoundInterest काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सिर्फ आपके Interview के बेसिस पे नहीं, ये आपकी रियल लाइफ जो होती है उसके बेसिस पे भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्योंकि यहाँ पर देखिए आए दिन हम बैंक में इन्वेस्ट करते रहते हैं, ठीक है, म्यूचुअल फंड्स वगैरह में, ठीक है, प्रॉपर्टी वगैरह में इन्वेस्ट करते रहते हैं। तो हमें पता होना चाहिए कि कितने परसेंट आपका रेट चल रहा है, ठीक है, क्या ये रिटर्न करके देगा, कितना मुझे इंटरेस्ट मिलेगा, कितने सालों में मुझे इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। और जब भी आप लोन लेने जाते हैं तो वहाँ पर भी बहुत की रोल प्ले करता है, ठीक है, कि अगर कोई आपसे कह रहा है कि एट परसेंट आपका आपका लोन पड़ेगा और ये लोन भी किस तरह का है, ठीक है, ये इंटरेस्ट किस तरह का है, ये ऐसा ही SimpleInterest है या आपका CompoundInterest है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखिए जो गवर्नमेंट स्कीम्स निकलती हैं उसमें जो इंटरेस्ट लगता है किसी किसी में वो आपका SimpleInterest लगता है लोन जब आप लेते हैं। किसी किसी में जब आप बैंक में जाते हैं, एस बी आई वगैरह में जाते हैं, ठीक है, पी एन बी में जाते हैं, किसी बैंक में अगर आप जाते हैं तो वहाँ पर जो इंटरेस्ट लगता है आपका वो CompoundInterest लगता है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए क्या SimpleInterest हुआ, CompoundInterest हुआ, कितना मेरा इंटरेस्ट पड़ेगा लाइफ में, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक केस मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर गोल्ड लोन का केस है, ठीक है। क्या बोलते हैं, हमारे जो रिलेटिव थे, ठीक है, भाई लोग थे, उनने क्या किया, गोल्ड लोन लिया, ठीक है। तो उनने गोल्ड जमा किया, ठीक है, उनको एक लोन दिया गया, ठीक है। उनसे वहाँ पर बोला गया कि आपका जो यहाँ पर रेट पड़ेगा वो सिर्फ डेढ़ रुपये पड़ेगा, डेढ़ रुपये। अब वो ये डेढ़ रुपये को समझ नहीं पाए कि ये डेढ़ रुपये कितने रुपये में पड़ रहा है, ठीक है, ये दस रुपये में पड़ रहा है रेट, ठीक है, ये सौ रुपये में पड़ रहा है, ठीक है, ये नहीं समझ पाए वो। और ये ये भी नहीं समझ पाए कि ये कैसे पड़ा है, मंथली पड़ेगा डेढ़ रुपया, ठीक है, ईयरली पड़ेगा डेढ़ रुपया, ठीक है। लेकिन जब यहाँ पर इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा होने लग गया, लोन इंटरेस्ट आपका काफ़ी ज़्यादा जाने लग गया, ठीक है, तो वहाँ पर वहाँ पर भाई लोगों को बाद में पता चला कि ये डेढ़ रुपये एक्चुअली में आपका एटीन परसेंट के इक्वल है, ठीक है, क्योंकि मंथली पड़ रहा था आपका डेढ़ रुपये, वो भी सौ रुपये में। तो यहाँ पर आपका कितना बन गया, पूरा एटीन परसेंट का आपका लोन इनको पड़ गया था, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। तो इस केस में आपको पता होना चाहिए कि SimpleInterest क्या होता है, CompoundInterest क्या होता है, ठीक है, ताकि आप रियल लाइफ में इस तरह के स्कैम से बच सकें, ठीक है। ये डेढ़ रुपये का स्कैम, ढाई रुपये का स्कैम जो होता है, ठीक है, इस चीज़ से आप बच सकें, ठीक है। और आपके जो Interview में होगा उसमें तो आपकी ये हेल्प करेगा ही करेगा, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। हम यहाँ पर आपको बहुत सारी tricks भी सिखाएंगे कि जिससे आप फटाफट कैलकुलेशन कर सकें, ठीक है, आपका टाइम बचे Interview के टाइम पे, ठीक है। अब देखिए टॉपिक पर आ जाते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि प्रिंसिपल क्या होता है। देखिए जब भी आपको कोई लोन लेते हैं, ठीक है, या फिर आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, तो उसमें जो आप रुपए देते हैं, ठीक है, या रुपए आप लेते हैं, ठीक है, बोरो करते हैं किसी से, ठीक है, तो वो जो आपका कहलाता है वो प्रिंसिपल कहलाता है। मान लीजिए मैंने अपने दोस्त से हज़ार रुपये लिए, तो ये आपका प्रिंसिपल कहलाएगा। अगर मैं उसे हज़ार रुपये दे रहा हूँ तो ये भी आपका प्रिंसिपल ही कहलाएगा। तो ठीक है, कोई भी पैसा लेना हो देना हो, वो जो आपका कहलाता है वो आपका प्रिंसिपल कहलाता है, ठीक है। इंटरेस्ट क्या होता है? इंटरेस्ट होता है कि आपने जो प्रिंसिपल दिया है, ठीक है, उस पर उसको ब्याज कितना मिलेगा। अब लोगों को, बहुत लोगों को ब्याज समझ में नहीं आएगा। मान लीजिए मैं हज़ार रुपये दे रहा हूँ किसी को, रुपये को, किसी बंदे को हज़ार रुपये दे रहा हूँ, तो वो मुझे क्या करेगा, हज़ार रुपये तो लौटाएगा ही, लेकिन एक साल के बाद मुझसे कह रहा हूँ तो सौ रुपये एक्स्ट्रा लौटाएगा। तो ये जो सौ रुपये लिया मैंने, एक्स्ट्रा लिया सौ रुपये, ठीक है, अपने ये फैसिलिटी प्रोवाइड कराने का, ये हज़ार रुपये देने का जो मैंने ये सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज किया, यही मेरा इंटरेस्ट कहलाएगा, ठीक है। तो जब भी आप बैंक में जाते हैं, ठीक है, अपने सौ रुपये या हज़ार रुपये या दस हज़ार रुपये, एक लाख रुपये जमा कराते हैं, तो उसमें वो क्या करता है, आपको पाँच या दो परसेंट या तीन परसेंट का आपका इंटरेस्ट देता है। आरडी वगैरह में पाँच परसेंट का इंटरेस्ट देता है, ठीक है, और म्यूचुअल फंड्स में आपका टेन टू फिफ्टीन परसेंट तक का आपका रिटर्न मिलता है आपको। तो ये जो रिटर्न मिल रहा है, ठीक है, ये क्या है, एक्स्ट्रा अमाउंट है जो आपको आपका बैंक, म्यूचुअल फंड या फिर प्रॉपर्टी वगैरह रिटर्न करके देती है, उसे हम लोग क्या करते हैं, इंटरेस्ट कहते हैं, ठीक है। अब आता है टाइम। टाइम का बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि टाइम के अकॉर्डिंग क्या होता है, आपका जो इंटरेस्ट हो सकता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ भी सकता है और आपका कम भी हो सकता है, ठीक है। किस तरीके से देखिए, अगर मैं एक टाइम लेता हूँ, ठीक है, मैंने आपसे कहा कि पाँच साल में, हर साल में मैं सौ रुपये ले रहा हूँ, तो पाँच साल में कितने रुपये हो जाएंगे, अगर वो हज़ार रुपये मेरे से लोन लेता है तो पाँच सौ रुपये हो जाएंगे। तो यहाँ पर पाँच साल के हिसाब से पाँच सौ रुपये मुझे इंटरेस्ट मिला। अगर वो वही अमाउंट को सिर्फ दो साल के लिए लेता तो दो सौ रुपये ही इंटरेस्ट मिलता। तो यहाँ पर टाइम भी बहुत बड़ा फैक्टर प्ले करता है कि जितने टाइम तक, लंबे टाइम तक चलेगा आपका लोन, उसमें क्या होगा, इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा आपको पे करना पड़ेगा। और यहाँ पर आ जाता है Simple Interest और आपका Compound Interest, ठीक है। तो CompoundInterest में जिस तरह से टाइम बढ़ता रहता है, ठीक है, उस तरह से आपका जो इंटरेस्ट होता है काफ़ी तेज़ी से बढ़ता रहता है, ठीक है। तो जब भी हम इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर हम लोग ये देखते हैं कि जो इंटरेस्ट है वो कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है, ठीक है, उसका टाइम पीरियड क्या है। इसलिए लोग कहते हैं कि लॉन्ग लॉन्गर टाइम तक अपने पैसे को इन्वेस्ट करके रखिए, ठीक है, अगर किसी प्लेस पे आप इन्वेस्ट करके रखते हैं, चाहे प्रॉपर्टी हो चाहे म्यूचुअल फंड्स हो वगैरह वगैरह, ठीक है। अब आता है rate of interest. Rate of interest का मतलब क्या है कि कितने रेट में मिल रहा है। कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं सौ रुपये देता हूँ, ठीक है, तो एक साल के बाद मैं फालतू का जो रुपए लूंगा, फालतू रुपए में लेने का मतलब क्या है कि सौ रुपए तो मैं लूंगा ही उससे वापस, एक्स्ट्रा जितने भी रुपए लूंगा वो आपका रेट बन जाएगा, ठीक है। सौ रुपए के हिसाब से हम कंपेयर करते हैं। देखिए अगर सौ रुपए में अगर मैं दो रुपए ले रहा हूँ तो मेरा कितने परसेंट इंटरेस्ट बना, दो रुपए इंटरेस्ट बना, ठीक है। अगर सौ रुपए में मैं बीस रुपए इंटरेस्ट ले रहा हूँ तो मेरा इंटरेस्ट कितने का बना, बीस रुपए का इंटरेस्ट बना, ठीक है। अगर सौ रुपए में मैं पचास रुपए का इंटरेस्ट ले रहा हूँ तो मेरा इंटरेस्ट कितने बना, पचास परसेंट का इंटरेस्ट बना। इसी तरह से आप कंपेयर कर लीजिए, कैलकुलेशन कर लीजिएगा कि अगर हज़ार रुपये दे रहे हैं और दो सौ रुपये, ठीक है, इंटरेस्ट ले रहे हैं एक साल के बाद, और यहाँ पर ईयरली की बात हो रही है क्योंकि टाइम भी प्ले रोल करेगा, ठीक है, जैसे दो साल हो जाएंगे तो आपका जो इंटरेस्ट है वो आपका बढ़ जाएगा, उसकी अमाउंट बढ़ जाएगी, ठीक है, लेकिन परसेंटेज आपकी सेम रहेगी, ठीक है। कि अगर मैंने दो सौ रुपये लिए हज़ार रुपये में, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखिए तो कितने परसेंट का इंटरेस्ट लिया आपने, इसको यहाँ से काट देंगे दोनों जगह से, तो आपने वन बाई फाइव मतलब ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पर आपने इंटरेस्ट लिया है, ठीक है। अगर इसको आप ऐसे भी चेंज कर सकते हैं कि हज़ार रुपये में दो सौ रुपये लिया तो सौ रुपये में कितना लिया होगा, तो इसलिए दो जीरो मैंने एक जीरो हटा दिया तो बीस रुपये, तो यहाँ पर मुझे पता लग गया कि बीस परसेंट का मैंने इंटरेस्ट लिया हुआ है, ठीक है। अब आता है अमाउंट। अमाउंट क्या होता है कि जैसे कि मैंने सौ रुपये दिया किसी को, ठीक है, और मैं उससे कह रहा हूँ तो सौ रुपये तो लौटाएगा ही, प्लस दस रुपये और लौटाएगा, तो मेरे टोटल हो गए एक सौ दस रुपये। तो यहाँ पर देखिए अमाउंट प्लस जो इंटरेस्ट हमें मिलता है, सॉरी प्रिंसिपल प्लस प्रिंसिपल, जो मैंने रुपये दिया था वो प्रिंसिपल था हमारा, ठीक है, मैंने जो बताया भी लोन और जो इन्वेस्टमेंट हम लोग करते हैं उसे प्रिंसिपल कहते हैं। प्रिंसिपल साथ में जो इंटरेस्ट मैंने दिया तो वो टोटल जो अमाउंट मेरे को लास्ट में एक साल के बाद वो पे करेगा वो एक सौ दस रुपये करेगा, तो यही मेरा अमाउंट बन जाएगा। तो अमाउंट समझ गए, अमाउंट क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट जो होता है उसे हम अमाउंट कहते हैं। इसके नोट्स अच्छे से बना लीजिएगा, ठीक है। अब Simple Interest क्या होता है और Compound Interest क्या होता है, इसको एक साथ समझते हैं। Simple Interest मतलब क्या है, देखिए अगर मैं आपको Simple Interest और Compound Interest में डिफरेंस बताऊं तो देखिए Simple Interest में जो आपका प्रिंसिपल होता है वो आपका सेम रहता है, लेकिन Compound Interest में आपका जो प्रिंसिपल होता है वो आपका सेम नहीं रहता। क्यों नहीं रहता? क्योंकि ये ईयरली ईयरली चेंज होते रहता है, ईयर बाय ईयर चेंज होते रहता है, या फिर जिस रेट में इंटरेस्ट लगा हुआ है उस रेट से चेंज होते रहता है, ठीक है। अभी जो मैंने कहा उसको मैं समझाऊंगा बड़े प्यार से, ठीक है, रियल लाइफ एग्जांपल से, ठीक है। मान लीजिए मैंने सौ रुपये लिए, ठीक है, और मैं कह रहा हूँ कि ये जो मैं सौ रुपये ले रहा हूँ लोन के तौर पर वो Simple Interest पे लग रहे हैं, उस पर जो इंटरेस्ट लग रहा है उसका टाइप क्या है, Simple Interest है। और यहाँ पर मैं आपको रेट बता देता हूँ कि रेट जो मेरा क्या लिया मैंने, रेट सिर्फ टेन परसेंट का लिया, ठीक है। टाइम है इसका दो साल, दो साल का टाइम है, दो साल के लिए मैंने लोन लिया है Simple Interest पे और दस रुपये का रेट पड़ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि सौ रुपये मेरा प्रिंसिपल है, सौ रुपये, तो मुझे पहले साल फर्स्ट ईयर में जो इंटरेस्ट पड़ेगा वो कितने का पड़ेगा, दस रुपये का, क्योंकि यहाँ पर दस रुपये, ठीक है। सेकंड ईयर क्या होगा, सेकंड ईयर भी मेरा ये प्रिंसिपल सौ का सौ ही रुपये रहेगा, चेंज नहीं होगा प्रिंसिपल। तो यहाँ पर मुझे फिर से जो इंटरेस्ट पड़ेगा वो दस रुपये ही पड़ेगा, ठीक है। तो टोटल कितना पड़ गया, सौ रुपये तो मुझे प्रिंसिपल देना ही था, साथ मुझे पहले साल का और दूसरे साल का इंटरेस्ट भी ज्वाइन करना है, मतलब बीस रुपये देना है। तो यहाँ पर दो साल के बाद मुझे एक सौ बीस रुपये देने पड़ेंगे, ठीक है। इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है Simple Interest निकालने का, P into R into T upon hundred, ठीक है। पी क्या है इसमें, प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल क्या है यहाँ पर सौ रुपये है, ठीक है। रेट क्या है यहाँ पर आपका दस रुपये, दस परसेंट, ठीक है। और टाइम कितना है, दो साल, और यहाँ पर नीचे से हंड्रेड, हंड्रेड से हंड्रेड कर दिया तो ट्वेंटी रुपये आ गया। तो ये आपका Simple Interest आ गया कि इंटरेस्ट कितना पड़ेगा दो साल में बीस रुपये, जो कि हमारा पड़ रहा है बीस रुपये, और सौ रुपये प्रिंसिपल जो दिया था वो, ठीक है। तो यहाँ पर रिटर्न कितना करना पड़ेगा, एक सौ बीस रुपये करना पड़ेगा, जो आपकी अमाउंट बनेगा, ठीक है। ये बन गया आपका प्रिंसिपल, ये बन गया आपका एस I.
ठीक है, principal plus S I is equal to amount होता है, ठीक है। अब यही चीज़ अगर Compound Interest में हुई होती, ये Simple Interest की जगह क्या होता, Compound Interest होता, तो इसी केस में देखिए कैसे बदल, बदल जाता। प्रिंसिपल आपका सौ रुपये रहता, ठीक है। अब क्या होता, Compound Interest, मैंने जो लोन लिया है वो Compound Interest पे लिया है, ठीक है। जो भी आपका लोन होता है, ठीक है, अगर वो गवर्नमेंट लोन नहीं है, कोई बैंक आपको लोन दे रहा है, तो ज़्यादातर वो क्या होगा, Compound Interest पे ही होगा, ठीक है। जो इंटरेस्ट पड़ेगा वो कंपाउंडेड इंटरेस्ट पड़ेगा उसमें आपको, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्रिंसिपल है सौ रुपये, रेट मैं सेम रख रहा हूँ, दस रुपये रख रहा हूँ, दस परसेंट मतलब दस परसेंट का मैंने रेट रखा, टाइम में वही रख रहा हूँ दो साल, ठीक है, दो साल। क्यों दो साल क्यों रख रहा हूँ यहाँ पर, एक साल एक साल क्यों नहीं है? क्योंकि पहले साल में आपका जो Compound Interest होता है और Simple Interest होता है वो सेम होता है, ठीक है। वो दोनों जो रिटर्न करके देंगे, इंटरेस्ट जो रिटर्न करके देंगे वो दोनों का सेम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए Compound Interest क्या करता है, जैसे कि आपका प्रिंसिपल है सौ रुपये, पहले साल क्या होगा, सौ में कितने रुपए का इंटरेस्ट आएगा, दस परसेंट का, मतलब दस परसेंट मतलब सौ का दस परसेंट होता है दस, ठीक है। परसेंटेज कैसे निकालते हैं वो मैं पहले ही वीडियो में बता चुका हूँ जब मैं आपको परसेंटेज पढ़ा रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर सौ रुपये का कितना होगा, टेन परसेंट कितना होगा, दस रुपये, ठीक है। अब देखिए पहले साल जो प्रिंसिपल था वो सौ रुपये था, प्रिंसिपल सौ रुपये था, लेकिन सेकंड साल अब प्रिंसिपल सौ रुपये नहीं रहा, क्योंकि आपका सौ रुपये तो पहले से ही था, दस रुपये आपको और देना था, तो अब प्रिंसिपल आपका हो जाएगा एक सौ दस रुपये। कितना हो जाएगा, एक सौ दस रुपये प्रिंसिपल हो जाएगा आपका, ठीक है। तो अब इसमें इंटरेस्ट लगेगा, इसमें कितने परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा, लगेगा दस परसेंट का ही इंटरेस्ट, मतलब आपको नेक्स्ट ईयर कितने रुपए देने पड़ेंगे, ग्यारह रुपए देने पड़ेंगे। तो टोटल यहाँ जो रुपए देने पड़ेंगे वो कितने देने होंगे, ट्वेंटी वन रुपीज देना पड़ेगा, ठीक है। Twenty one rupees as a interest देना पड़ेगा आपको। और प्रिंसिपल कितना था आपका, सौ रुपये प्रिंसिपल था, तो टोटल कितना हो गया, एक सौ इक्कीस रुपये आपको देना पड़ेगा, जो बनेगी आपकी अमाउंट, ठीक है। मतलब दो साल के बाद आपको एक सौ इक्कीस रुपये देना पड़ेगा Compound Interest में ही, ठीक है। जबकि Simple Interest में एक सौ बीस रुपये देना पड़ा था, यहाँ पर एक रुपये आपको फालतू देना पड़ रहा है, ठीक है, Compound Interest में। ऐसे अगर जैसे जैसे ईयर बढ़ते रहेंगे तो देखिए थर्ड ईयर में क्या हो जाएगा, अगर इसी केस में मैं थर्ड ईयर ले लेता हूँ, तीन ईयर ले लेता हूँ टाइम, तो अब ये जो प्रिंसिपल है वो सौ से एक सौ दस हुआ, ठीक है। फिर थर्ड ईयर कितना हो जाएगा, ये एक सौ दस में ग्यारह रुपये और जुड़ जाएंगे, एक सौ दस में ग्यारह रुपये और जुड़ेंगे तो वन ट्वेंटी वन रुपीज़ आपका प्रिंसिपल हो जाएगा। अब इसमें फिर से दस परसेंट इंटरेस्ट पड़ेगा, जो कि आपका कितना बन जाएगा, twelve point one percent, twelve point one rupees, ठीक है। तो आपका कितना रुपएगा, बारह पॉइंट वन रुपीज़ आपका चार्ज पड़ जाएगा थर्ड ईयर में। तो थर्ड ईयर में क्या होगा, इन सबों को आप जोड़ लेंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन में ट्वेल्व और जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा thirty three point one, thirty three point one rupees आपका तीन साल का इंटरेस्ट पड़ेगा। तो टोटल सौ में जोड़ लीजिए thirty three point one, thirty three point one, ये तीन साल में आपको देना पड़ेगा। जबकि यहाँ अगर तीन साल होते तो प्रिंसिपल आपका सब भी सेम ही रहता, सौ रुपये, फिर आपको दस रुपये और देने पड़ते एक्स्ट्रा, ठीक है, एक्स्ट्रा दस रुपये और देने पड़ते, तो यहाँ पर दस रुपये और जोड़ लीजिए अमाउंट में, तो एक सौ तीस रुपये होते हैं।
तो यहाँ पर देखिए Simple Interest में आपको एक सौ तीस रुपये देने पड़ रहे हैं, यहाँ पर आपको वन थर्टी थ्री रुपये देने पड़ रहे हैं। क्यों देने पड़ रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, आपके इंटरेस्ट पे भी इंटरेस्ट लग रहा है। कंपाउंड पे क्या होता है, आपका जो इंटरेस्ट होता है उस पे भी आपका इंटरेस्ट लगता है, ठीक है। अब देखिए इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, और अगर मैं और अच्छे से एक्सप्लेन करूं, मान लीजिए सौ रुपये था, इसमें हमने दस रुपये का इंटरेस्ट लगाया, दस रुपये का इंटरेस्ट मिला, तो नेक्स्ट ईयर क्या होगा, सौ रुपये में तो इंटरेस्ट मिलेगा ही दस रुपये का, ये जो दस रुपये कमाए इस पर भी दस परसेंट का इंटरेस्ट और मिलेगा, तो दस रुपये का दस परसेंट कितना होता है, एक, तो आपको नेक्स्ट ईयर ग्यारह रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा, जो कि मुझे मिल रहा था, ऊपर मैंने लिखा है ग्यारह रुपये। अगर यही केस हो जाता, पहले साल क्या होता, सौ रुपये प्रिंसिपल पे आपको दस परसेंट का इंटरेस्ट मिलता, जो दस रुपये आपने पहले साल कमाए उसमें आपको दस रुपये का इंटरेस्ट मिलता, फिर आपने जो ग्यारह रुपये कमाए उसमें आपको फिर से इंटरेस्ट मिलता, ठीक है, इस तरीके से आपका बन जाता। तो यहाँ कितना हो जाता, जैसे दस सौ का हो जाता दस रुपये, दस रुपये का हो जाता एक रुपये, प्लस यहाँ पर इलेवन का दस परसेंट कितना हो जाता वन पॉइंट वन, तो यहाँ टोटल कितना बन गया thirteen point one, sorry twelve point one, twelve point one. तो यहाँ पर देखिए हमें जो अमाउंट मिल रहा था, ठीक है, थर्ड ईयर के बाद वो कितना मिला ट्वेल्व पॉइंट वन, क्योंकि आपका जो इंटरेस्ट था, ठीक है, इंटरेस्ट था उसमें दोबारा से आपका इंटरेस्ट लगा, ठीक है, ये वन पॉइंट वन है, ठीक है। तो इस तरह से आपका होता है, आपका CompoundInterest में इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगता है। ये चीज़ समझ में आ गया, ठीक है। अब इनको कैसे शॉर्टकट तरीके से करेंगे, क्या इनकी ट्रिक है, ये आप सीखते हैं, ठीक है। सिंपल सिंपल क्वेश्चन से लेता हूँ, पहले क्वेश्चन मैंने लिख के नहीं रखे, खुद बनाऊंगा क्वेश्चन फिर आपको बताऊंगा। जैसे कि देखिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि प्रिंसिपल है सौ रुपये, आप इसको अपनी लैंग्वेज में इंग्लिश में लिख सकते हैं, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि प्रिंसिपल आपका हज़ार रुपये, ठीक है, रेट आपका दे रखा है पाँच परसेंट, ठीक है, और टाइम मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपका दो, दो ईयर का टाइम है, टू ईयर का टाइम। तो आपको क्या बताना है, Simple Interest बताना है। तो कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप ऐसे कर सकते हैं कि, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, देखिए इसको इस तरह से लिख सकते हैं, फाइव परसेंट कितना होता है, फाइव परसेंट होता है आपका वन बाई ट्वेंटी, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करें क्योंकि दो साल है, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा वन बाई टेन, तो ये आपका टेन परसेंट इंटरेस्ट बन जाएगा, मतलब दस से वैल्यू कितनी हो जाएगी, ग्यारह हो जाएगी। दस यहाँ किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये प्रिंसिपल है, ये आपका इंटरेस्ट पड़ेगा, इंटरेस्ट के साथ अमाउंट है ये, ठीक है, कितना है अमाउंट, ठीक है। आपको इंटरेस्ट निकालना है तो इन दोनों के बीच का गैप निकाल निकाल सकते हैं जो कि होगा वन, ठीक है। मैंने क्या बताया है देखिए, पहले आप सबसे पहले रेट को लिखेंगे, किस में करेंगे, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। पाँच परसेंट कन्वर्ट कितने में हो गया, वन बाई ट्वेंटी में। फिर इसको रेट हमने टाइम से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये बन गया वन बाई टेन, जो कि होता है आपका दस परसेंट। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, वैल्यू दस से ग्यारह हो जा रही है एक साल के बाद, ठीक है। और यहाँ पर इंटरेस्ट कितने का है, ये जो डिफरेंस है वन, यही आपका इंटरेस्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसने बोला है कि दस किसके बराबर है, यहाँ पर दस हजार के, दस यहाँ दस हजार के बराबर है, तो ग्यारह हजार, तो यहाँ पर अमाउंट जो मिलेगी दो साल के बाद वो कितनी मिलेगी, ग्यारह हज़ार। और यहाँ पर जो इंटरेस्ट बना, Simple Interest बना, वो कितने बनेगा, एक रुपये का एक हज़ार बन जाएगा। तो यहाँ पर एक हज़ार हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ दस हज़ार को रिप्रेजेंट कर रहा था तो ग्यारह ग्यारह हज़ार को रिप्रेजेंट करेगा और एक हज़ार को रिप्रेजेंट करेगा। तो यहाँ पर Simple Interest कितने का आ गया, हज़ार रुपये का गया। इसी में क्या हो सकता था, इसी में आपको आपसे बोल सकता था कि इसी में वो आपसे बोल सकता था कि प्रिंसिपल गायब कर सकता था, ठीक है, और आपसे इंटरेस्ट बोलता कि इंटरेस्ट आपका दो हज़ार रुपये और आपको प्रिंसिपल निकालने को बोलता, ठीक है। तो इस केस में क्या करेंगे देखिए, और यहाँ पर हम इसको अलग से लिख लेते हैं वरना आपको जो पहले वाले क्वेश्चन में ही कंफ्यूजन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या करा, प्रिंसिपल आपसे पूछा है, मैंने आपको बताया कि रेट पाँच परसेंट है, ठीक है, और आपका जो टाइम है वो है आपका टू ईयर, और ऐसा ही मैंने आपको दे दिया दो हज़ार रुपये। तो देखिए आपको पता है पाँच परसेंट होता है एक बट्टे बीस, वन बाई ट्वेंटी, इसको टाइम से मल्टीप्लाई कर देते हैं हम तो वन बाई टेन आ जाता है, जो कि होता है दस परसेंट, ठीक है। दस परसेंट मतलब हमें पता है कि दस से वैल्यू कितनी हो गई होगी, ग्यारह हो गई होगी, और इसमें जो इंटरेस्ट आएगा वो एक रुपये का आया होगा। लेकिन मेरा एक रुपये यहाँ इंटरेस्ट नहीं बता रहा है, यहाँ ये बीस दो हज़ार रुपये बता रहा है, मतलब एक की वैल्यू दो हज़ार है, एक की वैल्यू कितनी है दो हज़ार। तो यहाँ पर प्रिंसिपल पूछा है मेरे से, तो प्रिंसिपल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसको भी हम लोग दो हज़ार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पर बीस हज़ार बन जाएगी, ठीक है, बीस हज़ार आपका प्रिंसिपल हो जाएगा, ठीक है। इसी केस में क्या हो सकता था, वो आपसे प्रिंसिपल ना पूछ के आपसे अमाउंट पूछ लेता, अमाउंट पूछ लेता। तो हम लोग क्या करते, इलेवन को टू थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते थे, क्योंकि एक की वैल्यू टू थाउजेंड है तो इलेवन की वैल्यू इलेवन इंटू टू थाउजेंड हो जाएगी, जो कि बन जाएगी ट्वेंटी टू थाउजेंड। तो हमें अमाउंट जो मिलेगा दो साल के बाद वो कितना मिलेगा, ट्वेंटी टू थाउजेंड का मिलेगा, ठीक है। काफी सिंपल क्वेश्चन है। इसी तरह से देखिए सेम क्वेश्चन बन सकता है कि आपको प्रिंसिपल हजार रुपये है, ठीक है, दस हजार रुपये, ठीक है, जो फर्स्ट ईयर रेट पड़ रहा है इसमें आपका रेट अलग अलग ईयर के हिसाब से भी चेंज हो सकता है। जैसे फर्स्ट ईयर में जो रेट पड़ रहा है वो आपका टेन परसेंट बन रहा है, सेकंड ईयर में जो रेट पड़ रहा है, रेट मिल रहा है आपको, ठीक है, वो ट्वेंटी परसेंट का मिल रहा है, और थर्ड ईयर पे जो रेट मिल रहा है वो कितने का मिल रहा है, आपको मिल रहा है फिर से टेन परसेंट का। तो यहाँ पर इसको कैलकुलेट करें, कैसे करेंगे कि एस आई कितना आएगा, ठीक है, और टाइम जो दे रखा है आपको, दे रखा है one two three year, time आपको तीन ईयर दे रखा है, ठीक है, मेंशन कर रखा है तो लिखने की जरूरत नहीं है, आपको एस आई निकालना है, Simple Interest निकालना है, यहाँ पर कैसे निकलेगा। तो यहाँ पर देखिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि दस परसेंट मतलब क्या होता है, दस से ग्यारह हो गई हो जाएगी वैल्यू, ठीक है, दस में एक का इंटरेस्ट मिलेगा, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट क्या होता है, मतलब वन बाई फाइव, और टेन परसेंट मतलब है वन बाई टेन, ठीक है। तो ये क्या दिखा रहा है कि दस रुपए में एक रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा, तो लेकिन यहाँ दस नहीं है, यहाँ कितना है, दस हजार है, तो यहाँ पर तीन जीरो एक्स्ट्रा लगे तो ऊपर भी तीन जीरो लग जाएंगे। तो यह पहले साल जो इंटरेस्ट मिलेगा वो हजार रुपए का मिलेगा। सेकंड, पाँच यहाँ दस हजार के बराबर है, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, टू से मल्टीप्लाई हो रहा है और तीन जीरो एक्स्ट्रा लग रहे हैं, टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, तीन जीरो एक्स्ट्रा लग रहे हैं। यहाँ कितना हो रहा था, तीन जीरो एक्स्ट्रा लग रहे थे, हजार रुपए से मल्टीप्लाई हो रहा था, तो ऊपर भी हजार रुपए से मल्टीप्लाई होगा, तो ऊपर कितना बन जाएगा यहाँ पर दो हजार, ऊपर कितना बन जाएगा दो हज़ार। तीसरे साल दस परसेंट का इंटरेस्ट हो रहा है, दस यहाँ पर दस हज़ार को रिप्रेजेंट कर रहा है, मतलब हज़ार से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो ऊपर भी वन भी आपका एक हज़ार से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पर एक हज़ार रुपये का आपको इंटरेस्ट मिलेगा। तो टोटल कितना इंटरेस्ट मिल गया आपको, चार हज़ार रुपये का इंटरेस्ट आपको मिल चुका है यहाँ पर, ठीक है। आप ऐसे भी कर सकते हैं SimpleInterest में कि इन सभी को आप ऐड कर सकते हैं, तो ten twenty plus thirty plus forty, तो यहाँ पर फोर्टी परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। फोर्टी परसेंट मतलब कितना हो गया, टू बाई फाइव, ठीक है, या फिर फोर बाई टेन, ठीक है, क्योंकि हमारा थाउजेंड केस में तो टेन के केस में बना लेंगे, मतलब दस से वैल्यू कितनी हो गई होगी, चौदह हो गई होगी, ठीक है। तो ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट करेगा प्रिंसिपल को, और ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, ये रिप्रेजेंट करेगा अमाउंट को, और जो इसका गैप होगा वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, इंटरेस्ट को, SimpleInterest को। तो दस यहाँ पर दस हज़ार को रिप्रेजेंट करा, मतलब तीन जीरो एक्स्ट्रा लगे, और यहाँ पर चौदह किसको रिप्रेजेंट करेगा, चौदह हज़ार को, तो अमाउंट कितना बन जाएगा, फोर्टीन थाउजेंड, और यहाँ पर जो इंटरेस्ट आ रहा है चार हज़ार, चार आ रहा है जो इंटरेस्ट, वो चार हज़ार बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी ऐसे भी निकाल सकते हैं, ऐसे भी निकाल सकते हैं। तो अगर रेट डिफरेंट डिफरेंट है, SimpleInterest बोला गया है, तो आप लोग क्या करेंगे, इसमें इंटरेस्ट को ऐड कर देंगे, परसेंटेज को ऐड कर देंगे, ठीक है। लेकिन ये तभी कर सकते हैं आप जब आपका प्रिंसिपल एक ही हो, दस हज़ार ही हो, ठीक है। ऐसा नहीं हो सकता कि पहले ईयर में इंटरेस्ट अलग दे रखा है, दूसरे ईयर में इंटरेस्ट अलग दे रखा है। यहाँ पर देखिए एक कॉन्सेप्ट आपको और समझना होगा। कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है, ये आपका कॉन्सेप्ट जो है सीआई पे बेस्ड है कि सीआई में जो आपका इंटरेस्ट होता है, ठीक है, वो ऑल द ईयर सेम रहता है, ऑल द ईयर्स, ठीक है। अगर मैं कह रहा हूँ दस जो टाइम है वो दस साल के लिए, दस साल के लिए आप पे एक लोन लगा हुआ है या आपने किसी को पैसे उधार दे रखे हैं, उसमें जो इंटरेस्ट लग रहा है वो आपका टेन ईयर तक लग रहा है, ठीक है। मान लीजिए आपने हज़ार रुपये किसी को उधार दिए और आप उससे कह रहे हैं कि जो इसमें रेट लगेगा वो दस परसेंट के हिसाब से लगेगा और उसने आपसे टाइम कितना मांग रखा है, दस ईयर का टाइम मांग रखा है, ठीक है। तो आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो हर साल, हर साल देखो फर्स्ट ईयर में जो इंटरेस्ट मिलेगा, सेकंड ईयर में जो इंटरेस्ट मिलेगा, थर्ड ईयर में जो इंटरेस्ट मिलेगा, या फिर टेंथ ऐसे करके टेन ईयर तक जो इंटरेस्ट मिलते रहेगा वो आपका सेम अमाउंट का होगा, ठीक है। तो आप अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में कितने परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा या थर्ड ईयर में कितने परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, तो आपको पता होना चाहिए कि एसआई में, SimpleInterest में, Compoun SimpleInterest में क्या होता है कि हर साल जो इंटरेस्ट होता है वो आपका सेम मिलता है, ठीक है। तो देखिए पहले साल जो इंटरेस्ट मिलेगा वो कितना मिलेगा, हज़ार का दस परसेंट कितना होता है, सौ रुपये। तो दूसरे साल भी आपका सौ रुपये मिलेगा, तीसरे साल भी आपका सौ रुपये मिलेगा और दसवें साल भी आपका सौ रुपये मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे कितने हो गए, सौ इंटू दस, मतलब टोटल जो इंटरेस्ट मिलेगा दस सालों में वो कितने मिलेगा, हज़ार रुपए का टोटल इंटरेस्ट मिलेगा, SimpleInterest दस सालों का। ये कितने का है, टेन ईयर का है। और ऐसे सौ रुपये, सौ रुपये, सौ रुपये, सौ रुपये आपको हर साल मिलेगा। अगर आपसे कोई कह रहा है, अगर आपसे कोई कह रहा है कि प्रिंसिपल निकालो, ठीक है, उसने रेट आपको दे रखा है दस परसेंट और वो आपसे कह रहा है आफ्टर टेन ईयर टेन ईयर जो Simple Interest है, ठीक है, वो कितना हो जा रहा है आपका दो हज़ार रुपये हो जा रहा है। आफ्टर टी एन जो Simple Interest है वो दो हज़ार रुपये हो जा रहा है। तो आपको प्रिंसिपल फाउंड आउट करना है। तो इस केस में जैसा कि आपको बताया कि अगर आपका जो Simple Interest है वो दो हज़ार रुपये है, कितने सालों के लिए, दस सालों के लिए, तो इसका मतलब है एक साल में दो सौ रुपये इंटरेस्ट पड़ा होगा, एक साल में दो सौ रुपये इंटरेस्ट पड़ा होगा। और मुझे पता है कि इंटरेस्ट का रेट क्या है, दस परसेंट, मतलब यहाँ पर दस से वैल्यू कितनी हुई होगी, ग्यारह, मतलब यहाँ पर जो इंटरेस्ट पड़ा होगा वो एक रुपये का पड़ रहा होगा। दस परसेंट को आप ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपॉन टेन, मतलब दस रुपये में एक रुपये इंटरेस्ट। ये किसको दिखा रहा है, इंटरेस्ट को दिखा रहा है, और ये किसको दिखा रहा है, आपके प्रिंसिपल को दिखा रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, दस रुपये में एक रुपये इंटरेस्ट मिल रहा है, लेकिन मेरा एक रुपये नहीं है यहाँ पर, ये दो सौ रुपये निकल रहा है मेरा एक साल का। तो यहाँ पर टू से मल्टीप्लाई करके जीरो जीरो लगा दिए, दो जीरो लगाए, दो जीरो यहाँ भी लगा देंगे, दो जीरो यहाँ भी लगा देंगे, फिर इनको टू से मल्टीप्लाई भी कर देंगे, यहाँ भी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ कितना बन जाएगा मेरा ये दो हज़ार रुपये, ठीक है। तो प्रिंसिपल मुझे पता चल गया कि प्रिंसिपल कितना है, दो हज़ार रुपये है, ठीक है, जिसमें दस साल में मुझे Simple Interest कितने का मिल रहा है, दो हज़ार रुपये का ही मिल रहा है, मतलब दस साल के बाद मेरे पैसे डबल हो जा रहे हैं। यहाँ पर देखिए आपके सामने एक क्वेश्चन रखा है मैंने, तो यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन रखा है मैंने आपके सामने। यहाँ पर यहाँ पर क्या कर रहा है, sum of money become three times in twelve year, in how many year it become five times at the same rate. और आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको रेट भी फाइंड आउट करना है, रेट भी पता करके बताना है आपको, ठीक है, दोनों काम करना है आपको। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, हमें पता है कि यहाँ पर जो मनी है वो थ्री टाइम्स हो जा रही है ट्वेल्व ईयर में, ठीक है। थ्री टाइम्स होने का मतलब क्या है कि अगर मैं एक रुपये जमा करता हूँ तो वो बारह साल में थ्री टाइम हो जा रहे हैं, मतलब तीन हो जा रहे हैं। एक वैल्यू एक रुपये जमा करा तो दो बारह साल के बाद वो तीन रुपये हो जा रहे हैं, मतलब यहाँ पर जो मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है वो दो रुपये का मिल रहा है, कितने साल में, बारह साल में, ठीक है। अब मैं अगर एक रुपये इंटरेस्ट लेना चाहूँ तो कितने साल लगेंगे, छः साल लग जाएंगे, ठीक है। ये Simple Interest की बात हो रही है, Simple Interest लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। इसी तरह से अगर फाइव टाइम्स लिखना पड़े, फाइव टाइम्स का मतलब क्या है कि एक से वैल्यू कितनी हो जाएगी, पाँच, तो एक से वैल्यू पाँच होने के लिए कितने का इंटरेस्ट मिलना चाहिए, चार का इंटरेस्ट मिलना चाहिए। एक का इंटरेस्ट मिलने में मुझे छः ईयर लग जा रहे हैं, तो चार का इंटरेस्ट मिलने में मुझे कितने लग जाएंगे, six into four twenty four years. तो ये इसका आंसर बनेगा, ठीक है, ट्वेंटी फोर ईयर्स। अब देखिए रेट कैसे निकालेंगे, जैसे कि मुझे यहाँ से पता था कि दो रुपये का इंटरेस्ट मिल रहा है मुझे बारह साल में, ठीक है। तो अगर मैं निकालूं कि मुझे एक साल में कितना इंटरेस्ट मिला तो मैं टू को डिवाइड कर लूंगा ट्वेल्व से, जो कि हो जाएगा वन बाई सिक्स, ठीक है। तो यही आपका रेट बनेगा। वन बाई सिक्स कितने परसेंट के बराबर होता है, sixteen point six six percent के बराबर होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ऐसा क्यों किया मैंने, अगर मैं आपसे कहता हूँ कि जो रेट है वो दस परसेंट है, ठीक है, तो इसका मतलब आप क्या समझते हैं कि पहले दस रुपये जो प्रिंसिपल हुआ होगा वो एक साल के बाद ग्यारह रुपये हो गया होगा, या फिर आप ये समझते हैं कि जो दस रुपये प्रिंसिपल होगा उसमें एक रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। तो मैं वही चीज़ यहाँ पर देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि हो क्या रहा है कि एक रुपये जो इंटरेस्ट मुझे मिल रहा है वो कितने रुपये में मिल रहा है, छः रुपये में मुझे यहाँ पर इंटरेस्ट मिल रहा है, तो यहाँ पर यही इसका रेट बन जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब इसमें जो कॉन्सेप्ट आता है वो ये आता है कि जो आपका टाइम है, ठीक है, ये जो एनुअली चार्ज कर रहे हैं, जो रेट है वो एनुअली लग रहा है, हर साल का लग रहा है, क्या पता हर साल का ना लगे, हाफ ईयर का लग जाए, ठीक है, या फिर क्वार्टर ईयर का लग जाए, ठीक है। तो उन केसेस में क्या करेंगे, तो देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि यहाँ पर प्रिंसिपल दे रखा है हज़ार रुपये, ठीक है, दस हज़ार रुपये प्रिंसिपल दे रखा है और रेट आपको बता रखा है कि रेट आपका ट्वेंटी परसेंट है, ठीक है, और टाइम आपको दे रखा है कि यहाँ पर टाइम आपका फोर ईयर का है, लेकिन यहाँ पर जो Simple Interest कैलकुलेट हो रहा है वो किस तरह से कैलकुलेट हो रहा है, हाफ ईयरली करके कैलकुलेट हो रहा है, ठीक है, हाफ ईयरली। यहाँ पर मेंशन होगा आपके क्वेश्चन में, क्वेश्चन में किस तरह से लिखा जाएगा कि आपका जो Simple Interest है वो एनुअली कैलकुलेट हो रहा है, पर एनम ऐसे लिखा जाएगा, या फिर ऐसा लिखा जाएगा अगर जब हाफ ईयर का केस आएगा तो कैलकुलेटेड इन हाफ ईयर, इस तरीके से लिखा हुआ आएगा। इन क्वेश्चन को कैसे करेंगे, देखिए इन क्वेश्चन को सबसे करने का आसान तरीका क्या है कि देखिए अगर आपका हाफ ईयर लिखा है तो मतलब वन बाई टू, ठीक है, अगर आपका क्वार्टरली कहा है, क्वार्टरली का है तो कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा वन बाई फोर, ठीक है, क्या हो जाएगा वन बाई फोर। और आपका अगर मंथली का है तो मंथली कितने होते हैं वन बाई ट्वेल्व, मतलब बारह मंथ होते हैं तो ट्वेल्व से डिवाइड कर लेंगे। अगर वो आपसे कह रहा है calculate every two, two month, हर टू मंथ में कैलकुलेट हो रहा है, तो आप क्या करेंगे वन बाई सिक्स कर देंगे, ठीक है, कि दो मंथ के एक साल में दो दो मंथ करके कितनी बार होगा, छः बार, तो छः से अगर एक मंथ मंथली कह रहा है मतलब हर मंथ में कैलकुलेट हो रहा है, ऐसे कितने मंथ हुए बारह मंथ। क्वार्टरली मतलब क्या होगा, हर तीन साल महीने में, तीन महीने कितनी बार आते हैं चार बार। हाफ ईयर मतलब हाफ ईयर कितनी बार आएगा, पहले हाफ ईयर आएगा फिर आएगा दो बार आएगा एक साल में, तो इसलिए टू से डिवाइड किया, फोर से, ट्वेल्व से, सिक्स से, ठीक है। अगर वो आपसे कह रहा है कि सेवन मंथ में हो रहा है कैलकुलेट, मंथली सेवन मंथ में एक बार हो रहा है, तो आप वन बाई सेवन कर देंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या करना है, ये सब अगर इस तरह से क्वेश्चन दिया गया है तो आपको कैसे चेंज करेंगे, देखिए तो यहाँ पर देखिए दो चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। सबसे पहला जो चेंज मिलेगा वो रेट में मिलेगा और दूसरा जो मिलेगा वो आपको टाइम में मिलेगा, अगर हाफ ईयरली, क्वार्टरली, मंथली या टू मंथ या सेवन मंथ इस तरीके से दिया गया है। तो रेट में क्या चेंज आएगा, रेट को आप क्या करेंगे, जो आपका रेट होगा उसको डिवाइड कर लेंगे हाफ ईयरली से। हाफ ईयरली कितना, वन बाई टू मतलब टू से डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। अगर आपका क्वार्टरली है तो रेट को किससे डिवाइड कर लेंगे, फोर से डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। अभी क्वेश्चन भी कराऊंगा। और अगर आपका मंथली पूछा है तो उसको ट्वेल्व से डिवाइड कर लेंगे, अगर टू मंथ वाला पूछा है तो उसको सिक्स से डिवाइड कर लेंगे रेट को, ठीक है।
इस तरीके से करना है आपको, ये चीज़ समझ में आई। और टाइम के साथ क्या होगा, टाइम आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा, टाइम क्या हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई, टू से मल्टीप्लाई, ठीक है, टाइम आपका फोर से मल्टीप्लाई, ठीक है, टाइम आपका हो जाएगा ट्वेल्व से मल्टीप्लाई और टाइम आपका हो जाएगा सिक्स से मल्टीप्लाई, ठीक है। सेम क्वेश्चन है, पहले हाफ ईयरली फिर क्वार्टरली फिर मंथली से निकाल के दिखाता हूँ। देखिए हाफ ईयरली के लिए क्या करना पड़ेगा, मैंने जैसे आपको बताया रेट क्या हो जाएगा आपका हाफ, मतलब रेट अब हो गया आपका टेन परसेंट। और अब आप क्या करेंगे, टाइम को क्या करेंगे, टाइम को फोर से कर देंगे एट ईयर्स, ठीक है, ये आपको दिमाग में करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमें पता है Simple Interest का फॉर्मूला क्या होता है, P into R into T upon hundred, ये वाला लगा सकते हैं आप, ठीक है। पी बन जाएगा इसमें आपका टेन थाउजेंड, आर आपका टेन परसेंट, टी आपका बन जाएगा एट ईयर। इसको आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था Simple Interest में क्या होता है, आपको रेट को टाइम के साथ मल्टीप्लाई कर देना, मतलब आपको एट्टी परसेंट आपको यहाँ पर टोटल इंटरेस्ट मिलेगा। एट्टी परसेंट कितना होता है, फोर बाई फाइव, ठीक है, ten into eight eighty year, four by five, मतलब पाँच से वैल्यू कितनी होगी, नौ हो गई होगी, मतलब दस से वैल्यू अट्ठारह हो गई होगी। दस यहाँ पर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, दस हज़ार को, मतलब तीन जीरो एक्स्ट्रा लगे तो यहाँ भी हम तीन जीरो एक्स्ट्रा लगा देंगे, मतलब यहाँ पर आठ हज़ार रुपये का मुझे इंटरेस्ट देखने को मिलेगा। अगर मैं यहाँ से निकालता हूँ तो यहाँ पर दस हज़ार है, रेट कितना है, रेट मेरा पड़ा दस परसेंट अपॉन हंड्रेड आ गया, और टाइम मुझे पता एट ईयर, तो यहाँ से सौ से ये दो जीरो कट गए तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, एट थाउजेंड आ जाएगा। तो Simple Interest कितना निकल गया, एट थाउजेंड। और इस वाले तरीके से क्या हुआ, आपका अमाउंट भी निकल गया और Simple Interest भी निकल गया, ठीक है। अगर यही चीज़ क्वार्टरली में हुई, हुई होती तो मैं क्या करता, रेट को फोर टाइम से मल्टीप्लाई कर देता, क्या करता, रेट को फोर टाइम से मल्टीप्लाई कर देता और रेट कितना हो जाता, टेन, रेट को फोर से डिवाइड कर देता अगर ये क्वार्टरली में हुआ था तो क्वार्टरली ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फोर हो जाता, तो यहाँ पर फाइव परसेंट आपका निकल के आता। और यहाँ पर टाइम कितना हो जाता, टाइम मल्टीप्लाई हो जाता फोर से, तो यहाँ पर four into four sixteen year हो जाता। तो यहाँ पर टोटल जो इंटरेस्ट आता, मैं दूसरा वाला तरीका लगा रहा हूँ, टोटल जो इंटरेस्ट आता वो कितना आता, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्सटीन फाइव जा एट्टी, एट्टी परसेंट, ठीक है, एट्टी परसेंट। तो एट्टी परसेंट इंटरेस्ट मतलब, मतलब पाँच से वैल्यू फिर से नाइन होगी, वही आठ हज़ार रुपये आपका आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर वही वैल्यू हो जाएगी, ये टेन से अठारह हो जाएगा, टेन यहाँ पर रिपेंड कर रहा है दस हज़ार को, तो यहाँ पर तीन जीरो लग जाएंगे, यहाँ पर तीन जीरो लग जाएंगे, मतलब आठ हज़ार रुपये आपका इंटरेस्ट आ जाएगा। सिंपल है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि रेट को क्या कर देना है, हाफ कर देना है, टाइम को क्या कर देना है, डबल कर देना है, या फोर टाइम्स या फिर ट्वेल्व टाइम या फिर सिक्स टाइम, इस तरीके से आपको इसको कर देना है, कैलकुलेट कर देना है, ठीक है। अब देखिए अगर यही चीज़ CompoundInterest में हो जाए तो CompoundInterest में कैसे निकालेंगे क्वेश्चंस को, ठीक है। सबसे पहले सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं कि प्रिंसिपल अगर आपको हज़ार रुपये दे रखा है या दस हज़ार रुपये दे रखा है, ठीक है। सिंपल इसलिए लिख रहा हूँ कि आपको समझ में आए कॉन्सेप्ट, अभी जो कैलकुलेशन है वो तो हम आपके क्वेश्चंस में भी कर लेंगे, ठीक है, थोड़े रेट वेट चेंज करके। रेट मैंने दिया आपको टेन परसेंट का रेट दिया, ठीक है, और मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो टाइम है यहाँ पर, टाइम यहाँ पर टू ईयर का है, ठीक है। तो इस केस में किस तरह से रेट पड़ेगा, ठीक है, या फिर टू ईयर की जगह टू स्लैश थ्री ईयर कर लीजिए, एक बार टू ईयर का निकालेंगे फिर थ्री ईयर का निकालेंगे। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि CompoundInterest कितने का पड़ेगा, ठीक है। तो देखो इसको कैसे निकालते हैं, देखिए, और आप ये भी बता दीजिए कि अमाउंट कितना मिलेगा। और यहाँ पर जो अमाउंट कहने का मतलब है, अमाउंट क्या है, principal plus compound interest, total मिला के जो अमाउंट मिलेगा वो है आपका अमाउंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर देखिए किस तरह से निकालेंगे, यहाँ पर थोड़ी अलग अप्रोच रखती है। यहाँ पर मैं फॉर्मूला नहीं बता रहा हूँ क्योंकि फॉर्मूला थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है, तो उसकी वजह से अगर ट्रिक यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फॉर्मूला पहले लिखा लेता हूँ, फिर मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कि अमाउंट is equal to क्या होता है, principal multiply by one plus R upon hundred, R क्या है, रेट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, और पावर में क्या आता है, टाइम आ जाता है, ठीक है। ये इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आएगा दस हज़ार प्लस दस हज़ार वन प्लस आर कितना है, ten percent, ten by hundred और इंटू टाइम, टाइम कितना है यहाँ पर टू ईयर लिया मैंने। तो इसको इस तरह से सॉल्व करेंगे टेन थाउजेंड, और ये कितना बन जाएगा आपका one by ten, one by ten यहाँ पर बन जाएगा eleven by ten, eleven by ten into two की पावर, मतलब eleven into ten into eleven into ten, और यहाँ पर टेन थाउजेंड। तो ये जो जीरो से ये दो जीरो कट गए, अलेवन अलेवन जा कितना होता है one twenty one, one twenty one तो आ जाएगा, और यहाँ पर से एक दो, दो जीरो लगे तो वो दो जीरो आएंगे, तो ये आपका अमाउंट निकलेगा, ठीक है। अमाउंट निकला, अमाउंट और प्रिंसिपल के बीच का जो गैप होगा, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल जो होगा वो आपका सी आई हो जाएगा। अब देखिए अमाउंट कैसे निकालेंगे, अमाउंट हो गया आपका वन ट्वेंटी वन, मतलब यहाँ पर बारह हज़ार सौ रुपये, और यहाँ पर दस हज़ार, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा ये आपका इक्कीस सौ रुपये आ जाएगा। क्या आ जाएगा इक्कीस सौ रुपये। इसको आप दूसरे तरीके से भी निकाल सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, अगर आपको फॉर्मूला रटना नहीं है तो आप दूसरा तरीका देखिए, सेकंड मेथड। सेकंड मेथड में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर कुछ नहीं करूँगा, पहले मुझे पता है टेन परसेंट कितना होता है, टेन से वैल्यू ग्यारह हुई, ठीक है, दस से ग्यारह हुई, और सेकंड ईयर क्या होगा, फिर से दस से ग्यारह हो जाएगी, और फिर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा। मल्टीप्लाई मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर हंड्रेड हो जाएगा मल्टीप्लाई करके, और यहाँ पर कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी वन। यहाँ डिफरेंस कितने का है, ट्वेंटी वन का। अगर मुझे सिर्फ ये CompoundInterest पूछा होता तो यहाँ पर मैं क्या करता, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है प्रिंसिपल को, ये रिप्रेजेंट कर रहा है अमाउंट को, और ये रिप्रेजेंट कर रहा है इंटरेस्ट को, CompoundInterest को, ठीक है, सी इंटरेस्ट, ठीक है। तो प्रिंसिपल किसके बराबर है, सौ किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर दस हजार को, मतलब दो जीरो एक्स्ट्रा लगे, ठीक है। तो यहाँ भी हम दो जीरो एक्स्ट्रा लगा देंगे तो इक्कीस सौ आपका ये बन जाएगा। इस तरह से भी निकाल सकते हैं। अगर ये कैलकुलेशन आपको टफ लगती है, फॉर्मूला आपको याद नहीं होता, याद नहीं आता है, तो इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। अगर यही तरीका मैं लगा दूं आपका किसमें, तीन ईयर में लगा दूं, तो यहाँ पर दो की जगह तीन करना पड़ेगा, ठीक है, क्वेश्चन में, फॉर्मूले में, लेकिन फॉर्मूले के तरीके से नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर अपने मेथड से करूंगा। तो यहाँ पर दस से हो जाएगी वैल्यू ग्यारह, दस से वैल्यू हो जाएगी आपकी ग्यारह, दस से वैल्यू हो जाएगी आपकी ग्यारह, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये हो जाएगा आपका थाउजेंड, और ये कितना हो जाएगा आपका वन टू वन, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे अलेवन से। इसको कैसे मल्टीप्लाई करते हैं देखिए, आपको ट्रिक सिखाई थी मैंने, सबसे पहले वन लिखेंगे, फिर टू और वन को प्लस करेंगे थ्री लिखेंगे, और टू और वन को प्लस करेंगे, पहले टू और वन ये वाला प्लस किया, फिर टू और वन ये वाला प्लस किया, थ्री लिखा, और फिर आगे से वन बचा है तो वन वन लिखते हैं, वन थ्री थ्री वन।
वन, ठीक है, ये मल्टीप्लाई करके आएगा। अभी थाउजेंड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, टेन थाउजेंड को, मतलब एक जीरो एक्स्ट्रा लगा है तो यहाँ भी एक जीरो लगा दूंगा, यहाँ भी एक जीरो लगा दूंगा, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वही आपका क्या बनेगा, इंटरेस्ट बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ गया, three thousand three hundred thirty one आपका इंटरेस्ट आ गया, Compound Interest, ठीक है। ये तरीका होता है करने का। अगर यहाँ पर रेट चेंज हो जाए हर साल तो इस केस में क्या होगा, सेम एग्जांपल ले लेते हैं, पी ले लिया मैंने टेन थाउजेंड, ठीक है, रेट ले रहा हूँ मैं फर्स्ट ईयर का, आर वन मतलब रेट फर्स्ट ईयर का टेन परसेंट लग रहा है, are to मतलब सेकंड ईयर का जो रेट लग रहा है वो पाँच परसेंट लग रहा है, ठीक है, और आर थ्री जो लग रहा है वो रेट लग रहा है आपका ट्वेंटी परसेंट का, ठीक है। और आपसे ये पूछा है कि Compound Interest बताओ, तो इसको कैसे निकालेंगे, देखिए अब इसमें अगर आप फॉर्मूला लगाने चलें तो इसमें हो जाएगी दिक्कत, तो इसमें हम ट्रिक लगाएंगे, ठीक है। तो ट्रिक क्या है कि सबसे पहले हम देखेंगे रेट कितना है, रेट है दस परसेंट, दस परसेंट मतलब दस वन बाई टेन होगा तो टेन बाई अलेवन हो जाएगा, ठीक है, टेन परसेंट मतलब वन बाई टेन, ठीक है। अगर फ्रैक्शन वाला पार्ट नहीं देखा है, परसेंटेज नहीं देखा है वीडियो में, वो जरूर देखिए। फिर क्या है फाइव परसेंट, फाइव परसेंट कितना होता है, फाइव परसेंट होता है आपका वन बाई ट्वेंटी, ठीक है, वन बाई ट्वेंटी मतलब बीस से वैल्यू कितनी हो गई, इक्कीस हो गई होगी। और ये प्रिंसिपल को दिखा रहा है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये अमाउंट को दिखा रहा है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। और अभी तीन साल पूरे नहीं हुए, तीन साल पूरे होने के लिए बीस परसेंट और जोड़ना पड़ेगा। बीस परसेंट कितना है, बीस परसेंट होता है वन बाई फाइव, मतलब वैल्यू पाँच से कितनी हो गई, छः हो गई, ठीक है। और आप ये भी चीज़ कर सकते हैं, जैसे ऐसे कट रहा है क्रॉस में तो काट सकते हैं, जैसे टू टेन जा ट्वेंटी और टू थ्री जा सिक्स, ऐसे काट सकते हैं क्रॉस में, ऊपर नीचे नहीं काट सकते, ऐसे नहीं काट सकते फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ऐसे नहीं काट सकते क्रॉस में, ऐसे काटना है, ऐसे ऐसे और ऐसे, या फिर ऐसे या ऐसे ऊपर नीचे ऐसे कट सकता है क्रॉस में, ठीक है, ऊपर नीचे नहीं कट सकता है, क्रॉस में कट सकता है। तो ये कट गया, कितना हो गया, टेन इंटू टेन हंड्रेड हो जाएगा, hundred into five five hundred हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ कितना हो जाएगा, eleven into twenty one, twenty one into three, twenty one into three करेंगे तो सिक्सटी थ्री बन जाएगा, सिक्सटी थ्री को इलेवन से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो कितना बन जाएगा, थ्री सिक्स और नाइन, सिक्स नाइन्टी थ्री, ठीक है। यहाँ डिफरेंस कितने का है, वन नाइन्टी थ्री का डिफरेंस है, मतलब जो Compound Interest पूछा गया वो वन नाइन्टी थ्री है यहाँ पर। लेकिन पाँच हज़ार किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, पाँच सौ किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर दस हज़ार को, मतलब टू से इंटू हुई है पहले तो हज़ार बना और फिर हज़ार में एक जीरो और लग गया, मतलब बीस से इंटू हुई है, तो यहाँ भी हम बीस से इंटू कर देंगे, यहाँ भी हम बीस से इंटू कर देंगे। सौ का दुगना बन जाएगा दो सौ, नब्बे का दुगना बन जाएगा अस्सी, एक सौ अस्सी, तो यहाँ पर तीन सौ अस्सी हो जाएगा, तीन सौ अस्सी और छः, थ्री एट्टी सिक्स और जीरो लगा देंगे, तो कितना इंटरेस्ट बन गया CompoundInterest, three eight six zero आपका Compound Interest बनेगा अगर इस, इस तरह से रेट लगेंगे तो। और ये आपका तरीका होने वाला है सॉल्व करने का, ठीक है। इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे तो फटक से आपका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। उसमें तीनों चीज़ें निकल जा रही है, देखिए अमाउंट भी निकल जा रही है। अगर वो आपसे अमाउंट पूछ ले इस केस में तो आप यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं इस कैलकुलेशन को करने के बजाय, ठीक है। तो कितना अमाउंट कितना जाएगा, देखिए अमाउंट आप निकाल लेंगे। अगर देखिए आपको प्रिंसिपल दे रखा है, प्रिंसिपल आपको दस हज़ार दिया, ठीक है, रेट आपको बताना है, ठीक है, और मैं आपसे कह रहा हूँ कि जो टाइम दे रखा है आपको वो कितना दे रखा है, तीन ईयर का दे रखा है।
ठीक है, थ्री ईयर का दे रखा है टाइम और Compound Interest लग रहा है कह रहा है, ठीक है। और आपको जो फाइनल अमाउंट दे रखी है थ्री ईयर के बाद, थ्री ईयर के बाद जो आपको अमाउंट दे रखी है, अगर मैं आपसे कहता हूँ कि अमाउंट है आपका one seven two eight zero zero, ठीक है, इतना आपका अमाउंट है, तो आपको क्या निकालना है, रेट निकालना है। इसको निकालने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ लिखेंगे टेन थाउजेंड, ठीक है, और वन सेवन टू एट जीरो। अभी मैं ये क्वेश्चन क्यों लेके आया ये भी आपको बताऊंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहले ये जीरो से ये वाला जीरो कट गया, ठीक है, और यहाँ पर दो जीरो नहीं है, एक जीरो है, एक जीरो, और यहाँ क्वेश्चन में भी एक जीरो है, दो जीरो नहीं है, ठीक है। तो ये जीरो से ये जीरो कट गया, ठीक है। फिर यहाँ पर मैं इसको और छोटा करने की कोशिश करूंगा तो यहाँ पर मुझे ये दिख रहा है कि एट से कट जाएगा ये, ठीक है, क्योंकि एट से कट जाएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, एट टू या सिक्सटीन, कैरी लग जाएगा वन, एट वन या एट, दो सौ सोलह बन गया ये, और यहाँ पर कितना बन गया आपका एक सौ पच्चीस बन जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मुझे ये दिख रहा है क्यूब, क्योंकि मैं क्यूब ही ढूंढ रहा था। अब देखिए मैंने यहाँ पर जब ये थाउजेंड लिखा था और यहाँ पर ये सेवन ट्वेंटी एट लिखा था, तो यहाँ पर क्यों नहीं काटा मैंने, ये, ये तो दस का क्यूब होता है, लेकिन ये किसी का क्यूब नहीं होता है वन सेवन टू एट, क्योंकि मुझे क्यूब याद है, ठीक है। आपको भी क्या करना है, क्या कहते हैं वन से लेकर ट्वेंटी तक के क्यूब आपको याद करने हैं, ठीक है। अब देखिए वन ट्वेंटी फाइव मेरे को दिख रहा है, अगर मैं इसको काटता हूँ, ठीक है, तो वन ट्वेंटी फाइव मेरे को क्यूब दिख रहा है। किसका क्यूब दिख रहा है, यह है आपका फाइव का क्यूब। और क्यूब ही क्यों देख रहा हूँ कि यहाँ पर तीन ईयर लिखा हुआ है, इसलिए मैं क्यूब देख रहा हूँ, ठीक है। और ये किसका है, सिक्स का क्यूब है। इसका मतलब क्या है कि आपका जो वैल्यू है वो पाँच से छः हो रही है, मतलब पाँच रुपये में एक रुपये का इंटरेस्ट मिल रहा है। तो आपका जो रेट होगा वो वन बाई फाइव होगा, और वन बाई फाइव किसको रिप्रेजेंट करता है, ट्वेंटी परसेंट को यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। तो जो रेट आएगा वो आपका ट्वेंटी परसेंट आएगा, ठीक है। अगर आपका रेट फिक्स है, ठीक है, हर साल चेंज नहीं हो रहा है, तो उसमें एक चीज होगी, ठीक है। अब वो होगी क्या, ये देखते हैं। अगर देखिए आपका रेट फिक्स है, हर साल आपका सेम रह रहा है रेट, तो यहाँ पर Compound Interest में एक इंटरेस्टिंग चीज होती है। इंटरेस्टिंग चीज क्या होती है, अगर मैं थ्री ईयर का आपको बताऊं कि जैसे मान लीजिए प्रिंसिपल है, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, मतलब प्रिंसिपल अगर आपका दस हज़ार है तो एक साल के बाद क्या अमाउंट हो जाएगी, दो साल के बाद क्या अमाउंट होगी और तीन साल के बाद क्या अमाउंट होगी, ठीक है। इनका जो रेशियो होगा वो सेम होगा, ठीक है। पहला मतलब प्रिंसिपल और फर्स्ट ईयर का जो रेशियो होगा, ठीक है, वो सेम होगा। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का जो रेशियो होगा वो सेम होगा। सेकंड ईयर और थर्ड ईयर का जो रेशियो होगा वो सेम होगा। मतलब principal upon first year is equal to first year upon second year और second year upon third year और third year upon fourth year, इसका रेशियो आपका सेम होगा, एग्जैक्ट सेम, ठीक है। रेशियो हमेशा सेम आएगा, ठीक है। तो मान लीजिए अगर कोई आपसे ये कह देता है, ठीक है, अब ये चीज़ को देखिए मैं कैसे प्रूफ करके दिखाऊंगा आपको। अब हम क्या करते हैं, ऊपर एक क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। ऊपर हमने जो क्वेश्चन लिया था ये वाला प्रिंसिपल रेट वाला, ठीक है, इसमें हमारे रेट क्या है, वेरी कर रहे हैं, ठीक है। अगर मैं सेम रेट ले लूँ तो उस केस में क्या होगा वो देखते हैं, ठीक है। इसी क्वेश्चन में देख लेते हैं। देखिए प्रिंसिपल है दस हज़ार रुपये, ठीक है। तो मुझे पता है कि पहले साल क्या होगा, वैल्यू पाँच से छः हो जाएगी, मेरा पाँच परसेंट का इंटरेस्ट है। अगर इसको पाँच परसेंट का इंटरेस्ट ना लेके मैं दस परसेंट का लेता हूँ ताकि मुझे कैलकुलेशन आसान पड़े। मैं ये कहता हूँ कि यहाँ पर दस परसेंट का इंटरेस्ट है, तो यहाँ पे दस से ग्यारह हो गई वैल्यू, तो ये दस हज़ार से कितना हो जाएगा यहाँ पर नेक्स्ट ईयर दस रिप्रेजेंट करा है दस हज़ार को, तो फर्स्ट ईयर के बाद अमाउंट कितनी हो जाएगी, ग्यारह हज़ार रुपये, ठीक है। फिर क्या होगा, सेकंड ईयर में फिर से CompoundInterest लगेगा, मतलब यहाँ पर फिर वैल्यू क्या हो जाएगी, दस से ग्यारह हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर दस किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ग्यारह हज़ार को, तो ग्यारह किसको रिप्रेजेंट करेगा, वन टू वन थाउजेंड को, ठीक है। यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर क्या कर रहे हैं, अलेवन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और एक दो जीरो एक्स्ट्रा लगा रहे हैं। यहाँ पर भी अलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, दो जीरो एक्स्ट्रा लगा देंगे। फिर क्या होगा, थर्ड ईयर में दस से दस परसेंट से फिर से वैल्यू इंक्रीज होगी, मतलब दस से ग्यारह हो जाएगी फिर से वैल्यू, ठीक है। तो दस इस टाइम में किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, वन ट्वेंटी वन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्वेल्व थाउजेंड हंड्रेड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर भी किससे मल्टीप्लाई होगा, वन टू वन और एक जीरो से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो वन टू वन से मल्टीप्लाई होगा और एक जीरो एक्स्ट्रा लग जाएगा, इससे मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो one two one into eleven करेंगे तो कितना आएगा, वन थ्री थ्री वन, तो यहाँ कितना आएगा, वन थ्री थ्री वन और जीरो, क्योंकि एक जीरो और लगाना था, जीरो था यहाँ पर, ठीक है। तो ये रेशियो अगर आप देखें, रेशियो देख लीजिए, तो यहाँ पर आप देख लीजिए, पहले principal into principal upon first year, first year मतलब प्रिंसिपल कितना आ रहा है, दस हज़ार रुपये, और यहाँ पर ग्यारह हज़ार रुपये आ रहा है, तो तीन जीरो तीन जीरो दस अपॉन ग्यारह आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ कितना आएगा, फर्स्ट अपॉन सेकंड है, फर्स्ट कितना है ग्यारह हज़ार रुपये और यहाँ कितना है बारह हज़ार सौ रुपये, तो दो जीरो से दो जीरो कट गए, अलेवन टेन जा अलेवन वन हंड्रेड टेन और अलेवन अलेवन जा कितना हो गया one twenty one, ten upon eleven, ठीक है। इस तरह से सेकंड और थर्ड का ले लीजिए, वन ट्वेंटी वन दो जीरो और वन थ्री थ्री वन एक जीरो, जीरो से जीरो कट गया, अलेवन की टेबल पढ़ेंगे तो यहाँ पर कितने जा कट जाएगा ये, ये अलेवन का स्क्वायर है, अलेवन इंटू अलेवन है ये, और जीरो लगा है, और ये कितना है eleven into eleven into eleven है, ठीक है। तो यहाँ पर एक दो अलेवन से दो अलेवन कट जाएंगे और कितना जाएगा जीरो हो जाएगा, मतलब दस अपॉन ग्यारह आ जाएगा। तो रेशियो सेम आ रहा है, क्या आ रहा है, रेशियो सेम आ रहा है, दस ग्यारह दस ग्यारह और दस ग्यारह, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछ ले कि प्रिंसिपल और सेकंड ईयर का रेशियो क्या आएगा, तो आप क्या करेंगे, हमें पता है रेट कितना है, दस से ग्यारह हो रहा है पहले साल, फिर से दस से ग्यारह होगा दूसरे साल, तो जो रेशियो आएगा वो सौ बाई वन ट्वेंटी वन का रेशियो आ जाएगा। कितने बाई आएगा, सौ बाई वन ट्वेंटी वन का रेशियो आ जाएगा, ठीक है। देख लीजिए, अगर मैं पी को लेता हूँ और सेकंड ईयर को ले लेता हूँ, सेकंड ईयर का रेशियो है one twenty one zero zero, principal क्या था हमारा, प्रिंसिपल था दस हज़ार रुपये, तो दो जीरो से दो जीरो कट गए, ठीक है, तो सौ अपॉन वन ट्वेंटी वन आ गया, ठीक है। इसी तरीके से अगर पी प्रिंसिपल का और थर्ड ईयर का पूछ ले, प्रिंसिपल और थर्ड ईयर का पूछ ले, तो आपको पता होना चाहिए कि टेन बाई अलेवन हो रहा है, तीन ईयर का पूछ रहा है, थर्ड ईयर का पूछ रहा है, तो तीन बार इंटू करेंगे, ten into eleven, ten into eleven, ten into eleven को, तो बन जाएगा आपका thousand into one three three one zero, ठीक है। तो यही आपका इसका रेशियो आएगा, ठीक है, thousand upon one three three one zero, zero से जीरो कट जाएगा तो सौ बाई हज़ार बाई वन थर्टी वन, ये इसका रेशियो बन जाएगा, हज़ार बाई वन थ्री थ्री वन इसका रेशियो बन जाएगा, ठीक है। अगर फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर का पूछ ले तो गैप कितने का है, ठीक है, फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर जाने में दो साल का गैप, पहले से दूसरा साल, दूसरे से तीसरा साल, दो साल का गैप है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, दस से ग्यारह होगी वैल्यू, फिर से दस से ग्यारह होगी वैल्यू, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, सौ बाई वन ट्वेंटी वन, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत जरूरी है क्योंकि आपके क्वेश्चन को सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है आपको सेकंड ईयर का दे दिया जाता है और प्रिंसिपल दे दिया जाएगा, फिर आपको फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर का पूछा जाएगा, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर का मैं रेशियो निकाल रहा हूँ तो इस केस में क्या करेंगे, मैं मैं देखूंगा फर्स्ट ईयर से थर्ड ईयर जाने में कितना टाइम लगेगा। फर्स्ट से सेकंड एक साल हो गया, सेकंड से थर्ड दो साल हो गए, कितने साल लगे, दो साल का गैप है, ठीक है। तो दो साल मतलब ten into eleven, ten into eleven, मतलब आपका जो रेशियो निकलेगा hundred by one twenty one का निकलेगा। अब देख लीजिए मैच करके जो वैल्यू पर आ रही है मेरी, थर्ड ईयर की वैल्यू कितनी है, थर्ड ईयर की वैल्यू यहाँ लिख रहा हूँ, थर्ड ईयर की वैल्यू है वन थ्री थ्री वन जीरो और सेकंड फर्स्ट ईयर की कितनी है वन वन ट्रिपल जीरो, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, अलेवन वन जा अलेवन होगा और दो जीरो लग जाएंगे, और अलेवन का को तीन टाइम मल्टीप्लाई करूँगा तो ये आ जाएगा, तो एक अलेवन कट जाएगा तो यहाँ पर वन ट्वेंटी वन आ जाएगा। कितना आ गया, वन ट्वेंटी वन अपॉन हंड्रेड, जो कि मैंने आपको कहा था कि हंड्रेड अपॉन वन ट्वेंटी वन आएगा। ये रेशियो आपको याद रखना है, ठीक है, कि रेशियो हमेशा सेम रहेगा, ठीक है। और अगर गैप आता है एक साल का, जैसे फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर का गैप है, एक साल का गैप है, तो एक बार मल्टीप्लाई होगा टेन इंटू अलेवन। अगर दो साल का गैप है तो ten into eleven, ten into eleven, दो साल होगा, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। लेकिन अगर आपका रेट चेंज हो जाता है, ठीक है, तो रेट चेंज हो जाएगा तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपका जो रेशियो है वो सेम नहीं रहेगा, वो किस पे डिपेंड करेगा, रेट के हिसाब से डिपेंड करेगा। जैसे अगर मैं यही चीज़ ले लूँ, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ज़्यादा मदद करेंगे, ठीक है। कोई फॉर्मूला लर्न करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। कि जैसे मेरे मैंने आपसे कहा कि जो प्रिंसिपल है, फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है और थर्ड ईयर है, इनमें जो रेशियो होगा वो रेशियो डिपेंड करेगा आपके रेट्स पे। जैसे कि मेरा जो रेट था पहले साल वो कितने का था, दस परसेंट का, मुझे पता है, मतलब दस से वैल्यू ग्यारह होगी, तो रेशियो क्या रहेगा, तो मुझे पता है, तो पी अपॉन वन मतलब पी इंटू फर्स्ट ईयर का रेशियो क्या रहेगा, दस बाई ग्यारह, मतलब दस से वैल्यू ग्यारह हो गई होगी, दस से वैल्यू ग्यारह हुई होगी, तो यहाँ मेरा दस हज़ार है, तो यहाँ कितना बन जाएगा फर्स्ट ईयर में ग्यारह हज़ार। मैं ऐसे निकाल भी सकता हूँ कि फर्स्ट ईयर में कितना निकल जाएगा, ठीक है।
अगर मान लीजिए मेरे से कहता कि प्रिंसिपल दिया है डायरेक्ट सेकंड ईयर का निकालो, तो डायरेक्ट कैसे सेकंड ईयर का निकालता? कुछ बच्चे क्या करेंगे, पहले प्रिंसिपल निकालेंगे, फर्स्ट ईयर का निकालेंगे, फिर सेकंड ईयर का निकालेंगे। हम मैं ऐसा नहीं करूंगा, मेरे को प्रिंसिपल पता है और सेकंड ईयर का निकालना है। मुझे पता है कि मैं क्या करूंगा, पहले दस से ग्यारह जाऊंगा तब मैं फर्स्ट ईयर में पहुंचूंगा, फिर मैं सेकंड ईयर जाने के लिए क्या करूंगा, फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर में जाऊंगा। और मुझे पता है दो साल का गैप है, पहले साल दूसरा साल, तो टेन इंटू अलेवन किया। फिर से मैं क्या करूंगा, रेट को मल्टीप्लाई करूंगा। रेट क्या है, फाइव परसेंट, फाइव परसेंट कितना होता है, वन बाई ट्वेंटी, मतलब ट्वेंटी से ट्वेंटी वन हो जाएगी वैल्यू। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूंगा, मतलब यहाँ पर जो रेशियो आएगा वो आएगा two hundred, two hundred into आपका आ जाएगा one three, twenty one into eleven करेंगे तो कितना आएगा, one three two, two thirty one, two thirty one ये आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए टू हंड्रेड किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर, टू हंड्रेड रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर दस हजार को, मतलब दो जीरो एक्स्ट्रा लगे हैं, मतलब क्या किया, फाइव से मल्टीप्लाई करके जीरो लगा रखा है, फाइव से मल्टीप्लाई करके जीरो लगा रखा है, तो हम भी इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। इसको डिवाइड कर दिया है मैंने, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो गया, टू को डिवाइड कर लेंगे हंड्रेड से तो फिफ्टी आ जाएगा, फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो यहाँ भी फिफ्टी से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ कितना बन जाएगा, पहले फाइव से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। फाइव से मल्टीप्लाई करने के लिए क्या करेंगे, डायरेक्ट का हाफ कर देंगे। हाफ करने के लिए क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था टू हंड्रेड थर्टी मान लेंगे। टू हंड्रेड थर्टी कितना होता है, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह और फिर लास्ट में पाँच लगा देंगे, तो यहाँ कितना आएगा, वन वन फाइव फाइव जीरो। तो सेकंड ईयर में जो अमाउंट मिलेगा वन वन फाइव जीरो बनेगा, ठीक है। अब देखिए फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का जो रेशियो होगा वो कितना होगा, वो डिपेंड करेगा रेट पे। रेट, रेट क्या हो रहा है फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर जाने में, क्योंकि are to है, मतलब रेट जो फर्स्ट ईयर पर रेट लग रहा है, फर्स्ट ईयर से रेट बनने का सेकंड ईयर का रेट बन, निकल के आ रहा है, वो कितना आ रहा है, पाँच परसेंट। पाँच परसेंट मतलब वैल्यू कितनी होगी, बीस से इक्कीस। तो इन दोनों का जो रेशियो आएगा वो कितना आएगा, बीस अपॉन इक्कीस का रेशियो करके देख लीजिए। ये है ग्यारह हज़ार रुपये और ये है आपका ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। जीरो से जीरो कटा, ठीक है, और इसको पाँच से काट दे रहा हूँ मैं, फाइव टू जो ट्वेंटी और यहाँ पर टू टू जीरो, ठीक है। यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा आपका फाइव टू जो टेन और फाइव थ्री जो फिफ्टीन और यहाँ पर टू थर्टी वन आ गया, ठीक है, जो कि अलेवन से कट जाएगा, अलेवन टू जा ट्वेंटी टू और जीरो आ जाएगा यहाँ पर, और अलेवन वन, अलेवन टू जा कितना आ गया ट्वेंटी टू और कैरी लग गया वन, तो twenty one, twenty upon twenty one आ गया जो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ था, ठीक है। तो रेशियो सेम आ रहा है, किस पे, जैसे ट्वेंटी बाई ट्वेंटी वन का रेशियो यहाँ आ रहा है, ठीक है, यहाँ कितना आया टेन बाई अलेवन का रेशियो आएगा, ठीक है। और थर्ड ईयर कैसे निकलेगा, थर्ड ईयर निकलेगा ट्वेंटी परसेंट से, ट्वेंटी परसेंट मतलब कितना हुआ one by five, one by five मतलब मतलब पाँच से वैल्यू कितनी होगी छः, ठीक है। तो पाँच किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर वन वन फाइव जीरो को, तो छः किसको रिप्रेजेंट करेगा, मल्टीप्लाई कर लेंगे डिवाइड करके, तो one one five five zero divided by five करेंगे कितना आएगा, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा fifteen, one two two three one zero into six करेंगे, तो पहले दो हज़ार, पहले बारह हज़ार आ जाएगा, फिर यहाँ पर अठारह सौ, यहाँ पर फिर साठ, तो कितना आ जाएगा sixty eight three eight, one three eight six zero, ठीक है। अगर ऊपर मैच कर लें आंसर।
ठीक है। तो यहाँ पर इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आएगा, ठीक है, करके देख लीजिए। छः दूनी हो जाएगा बारह, बारह सौ, ठीक है, और एक जीरो और लगेगा एक्स्ट्रा, तीन जीरो लगेंगे, और नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह सौ और तीन दूना साठ, तो यही आ गया। देखिए zero zero six eight three one three eight six zero, जो कि नीचे आ रहा है मेरा same one three eight six zero, ठीक है। अब देखिए अगर मैं आपसे कहूँ फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर का, अगर आपको थर्ड ईयर का दे दिया हुआ फर्स्ट ईयर का पूछा हो, ठीक है, और आपको रेट बता रखे हो, तो कैसे निकालेंगे? जैसे मुझे पता है फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर, फर्स्ट ईयर से पहले जाना पड़ेगा सेकंड ईयर में, सेकंड ईयर से फिर जाएंगे थर्ड ईयर। तो फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर में जाने के लिए क्या करना पड़ा है, पाँच परसेंट का इंटरेस्ट लग रहा है फर्स्ट ईयर में। सेकंड ईयर में कितने का लग रहा है, सेकंड ईयर पहुंचने के लिए पाँच परसेंट का इंटरेस्ट लग रहा है। पाँच परसेंट मतलब बीस से हो गई इक्कीस वैल्यू, और फिर लग रहा है बीस परसेंट का इंटरेस्ट, बीस परसेंट का इंटरेस्ट मतलब पाँच बाई छः, पाँच से छः हो रही वैल्यू, मल्टीप्लाई कर देंगे कितना हो जाएगा, पहले काट भी लेंगे अगर कट रहा है तो, तो टू टेन जा ट्वेंटी और टू थ्री जा सिक्स, तो यहाँ पर फिफ्टी बाई यहाँ पर सिक्सटी थ्री, ठीक है, फिफ्टी से सिक्सटी थ्री हो रही है वैल्यू। अगर रेशियो आप देख लें इन दोनों का रेशियो निकालेंगे तो फिफ्टी बाई सिक्सटी थ्री ही निकलेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक हो गया। तो ये आपका इंट्रोडक्शन था CompoundInterest और SimpleInterest का, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हमने सीखी। इसको आपको रिवीजन करना है अच्छे से, वरना आपको इससे पहले बाद वाली वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आने वाला, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, बढ़िया बढ़िया से क्वेश्चन लेके आएंगे आपके लिए CompoundInterest के, SimpleInterest के, जो आपका दिमाग खोल के रखेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you watching, good bye, take care.